Hello student, Anisha Badshah Salvi, your biology mentor. तो बच्चों आज हम बात कर रहे हैं हमारे Organisms And Populations में म्यूचुअलिज्म क्या होता है, साथ ही साथ पैरासिटिज्म क्या होता है। ये इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है। इसके बाद हम देखेंगे हमारे प्यारे प्यारे प्रीवियस ईयर के question answer. Is that clear? तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। पैरासिटिज्म होता क्या है? देखो बच्चों, हमने बोला पैरासिटिज्म, पैरासिटिज्म का मतलब है कि एक जो है वो हमेशा प्रॉफिट में रहे, राइट? एक जो है हमेशा प्रॉफिट में रहे और दूसरा जो है वो हमेशा उस पे, अई हई, ये जो मैंने बनाया है, एक पे रहेगा हमेशा नेगेटिव इंपैक्ट। यानी कि जैसे कि एक डॉग पे जो टिक्स लग जाते हैं वो क्या करते हैं, उसका खून चूसते हैं, यानी कि उस डॉग का हुआ खून कम और लेकिन जो टिक्स है उसको खूब सारा मिला न्यूट्रिशन। That means एक जो पैरा, जो हमारा पैरासाइट है उसको हमेशा पॉजिटिव फीडबैक मिलेगा और दूसरे के लिए वो हमेशा नेगेटिव रहेगा। Is that clear? Parasitism समझ में आ जाए, आ गया है। So many parasites have evolved to be host specific. They can parasites only a single species of a host. अब देखो यहाँ पर ये बात समझने के लिए तुम्हें एक स्लाइड लेनी, ओए होए एक ही हो गया, हम्म चलिए ठीक है, एक हमें स्लाइड लेनी पड़ेगी और हमें समझना पड़ेगा पैरासिटिज्म होता क्या है। पैरासिटिज्म राइट, क्या है ये? प्लस माइनस का खेल है। प्लस माइनस का खेल है मतलब कि यानी कि ये तीन तरह के हो सकते हैं। पैरासिटिज्म तीन तरीके से हो सकते हैं। कैसे? एक हो जाएगा मैम एंडो पैरासिटिज्म, ठीक है, दूसरा हो जाएगा हमारा एक्टो पैरासिटिज्म और थर्ड हमारा हो जाएगा ब्रूड पैरासिटिज्म, ठीक है। अब सुनो मेरी बात प्यारे प्यारे तरीके से। देखो बच्चों, एंडो बोले तो जो कि होस्ट की बॉडी के अंदर रहेगा, लीव्स इनसाइड the host, ठीक है, होस्ट के बॉडी के अंदर रहेगा। क्या क्या रह सकता है? जैसे कि हम बात कर सकते हैं टेप वॉर्म, हाँ है ना, इंटेस्टाइन में रहता है, ठीक है। इसके अलावा बात करो तुम लीवर फ्लूक की, लीवर फ्लूक की। इसके अलावा बात करो तुम एस्कैरिस की, एस कैरिस की स्पेलिंग देख लेना भाई। और इसके अलावा बात करो तुम प्लाज्मोडियम की, प्लाज्मोडियम, राइट। ये क्या है बच्चों, ये हमारी बॉडी के अंदर रहते हैं, हमारा शोषण करते हैं, ठीक है, यानी कि ऐसे पैरासाइट है जो होस्ट की बॉडी के अंदर उसकी बॉडी खराब कर देते हैं, राइट। अब देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन बनते हैं, जो टेप वॉर्म है बच्चों, उसमें हमसे पूछा जाता है कि होस्ट कैसे हैं। इसके दो होस्ट हैं, ठीक है, टेप वॉर्म के दो होस्ट हैं, एक होता है प्राइमरी होस्ट और दूसरा होता है सेकेंडरी होस्ट। कैसे पता लगेगा मैडम प्राइमरी होस्ट क्या है और सेकेंडरी होस्ट क्या है? देखो बच्चों, सेकेंडरी होस्ट का मतलब होता है जहां पर आपका केवल लाइफ स्पैन हो रहा है, लेकिन प्राइमरी होस्ट में जहां पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, जहां पर उसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, रिप्रोड्यूस हो रहा है वो, ठीक है, जहां पर वो सेक्सुअल एक्टिविटी कर सकता है, वो उसका प्राइमरी होस्ट है। तो टेप वॉर्म के लिए ह्यूमन जो है, ठीक है, ह्यूमन जो है वो क्या है, प्राइमरी होस्ट है, और जो पिग है वो क्या है, सेकेंडरी होस्ट है। ये बात समझ में आ गया, ठीक है। ऐसे ही प्लाज्मोडियम जो है ये क्या करेगा, ये मॉस्किटो, ठीक है, मॉस्किटो और ह्यूमन। अब प्लाज्मोडियम का, या आपके एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन है, ऑनलाइन है और नीट में क्वेश्चन आ चुका है, प्लाज्मोडियम का प्राइमरी होस्ट कौन है, ह्यूमन नहीं है, प्राइमरी होस्ट है उसका मॉस्किटो। Clear that. वैसे ही लीवर फ्लूइड, लीवर फ्लूइड का जो होस्ट है वो स्नेल एंड फिश है। क्लियर, आ गई बात समझ में। ये हो गया एंडोपैरासिटिज्म। अब हम बात करते हैं एक्टोपैरासिटिज्म की। एक्टोपैरासिटिज्म जो सिटिज्म है वो पीछे बात कर लूं क्या, आह, एक्टोपैरासिटिज्म, ठीक है। एक्टो बोले तो leaves on the host body, जो कि होस्ट की बॉडी के ऊपर रहे, ठीक है, होस्ट की बॉडी के ऊपर रहे, जैसे कि लाइस यानी कि जुएं जो ह्यूमंस के सर पे रहकर उनका खून चूसती है, पागल कर देती है, जैसे कि टिक्स, ठीक है, ये क्या करती हैं, डॉग्स की बॉडी पे रह करके उनका खून चूसती है। तो यानी कि ये कैसे हो गए बच्चों, एक्टोपैरासाइट्स हो गए, यानी कि जो कि सरफेस पे रहे और उसका चूस, वो खून को चूसती रहे या उसका क्या करे, चूषण करे। अब हम बात करते हैं ब्रूड, ब्रूड पैरासिटिज्म, पैरासिटिज्म। देखो बच्चों, जितना मैं सोचती हूँ ना, जितना आपको मैं एकदम लोकल लैंग्वेज में समझाती हूँ ना, उतना मुझे लगता है कि आप लोग काफ़ी रिलेट कर पाते हैं, क्योंकि देखो इंग्लिश के टर्म हम भूल सकते हैं ना, मैं ये नहीं कह रही कि साइंटिफिक टर्म हमें लर्न नहीं करने हैं, लेकिन जितना आप ईजी लैंग्वेज में उस चीज़ को समझोगे ना, यूज टू वाली ज़िंदगी में, ठीक है, लाइस हम भूल सकते हैं लेकिन जुए वर्ड हम नहीं भूल सकते, ठीक है, आ रही है बात समझ में? तो जितना हो सके एकदम लोकल लैंग्वेज में याद करो, लेकिन उसका साइंटिफिक टर्म भी लर्न करना है। क्लियर that? NCERT की रीडिंग करते जाओ, बातों को समझते जाओ, और साथ ही साथ मिशन ज्ञान ऐप जो है तुम्हें डाउनलोड करनी ही करनी है यदि तुम्हें चीज़ों को सही समय पे सही तरीके से समझना है। Clear that? चलिए, सो ब्रूड पैरासिटिज्म क्या है? अब देखो हमारी कुक्कू, ओ मेरी कुक्कू ओए, बड़ी ही चालाक है, ठीक है। ये क्या करती है कुक्कू, जो हमारी क्रो है, ठीक है, जो हमारा काव काव है, ये क्रो, अब ये मम्मी क्रो है, इसका ये नेस्ट है, ये नेस्ट है, अब इसने अपने एग दे रखे हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारी कुक्कू है, ये कोयल क्या करती है, चूंकि ये ब्लैक है, ये भी ब्लैक है, ये पता है क्या हो रहा है, ये इवोल्यूशन, को इवोल्यूशन भी है बच्चों, ठीक है। को इवोल्यूशन कैसे हो रहा है कि यदि जो कोयल है अपने बच्चे को पालने के लिए, यदि क्रो नहीं होता, दोनों का कलर सेम नहीं होता, तो क्या कुक्कू अपना अंडा क-, कौवे के घोंसले में रख पाती? नहीं रख पाती। क्यों? क्योंकि इनका अंडा जो है सिमिलर लगता है, बस साइज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। यदि आप देखोगे कुक्कू का अंडा क्रो के अंडे से थोड़ा साइज में छोटा होता है, वैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, लेकिन ये इतना नहीं सोचती। क्रो क्या करती है, जो क्रो मदर होती है वो कोयल के अंडे को भी क्या कर देती है, सेक देती है और हैचिंग में उसको हेल्प करती है। Clear that? तो को इवोल्यूशन भी आपने देखा कलर की वजह से। सो, ये क्या करती है, अपना अंडा यहाँ रख देती है, क्रो इसको हैचिंग के लिए प्रो-, एकदम प्रिपेयर करती है, हैचिंग होता है, जैसे ये इसको निवाला देती है, देखती है अरे यार ये तो कोयल का है, है, फिर इसको ये भगा देती है। लेकिन जब तक जो कोयल का बेबी है वो इतना ज़्यादा परिपूर्ण हो जाता है, इतना ज़्यादा हाँ एप्लीकेबल हो जाता है कि वो उड़ सके, ठीक है, इतना ज़्यादा वो कैपेबल हो जाता है, एप्लीकेबल नहीं, कैपेबल हो जाता है कि वो उड़ सके। क्लियर that? आगे बात समझ में? तो ये हो गया हमारा ब्रूड पैरासिटिज्म। अब देखो, देखो बच्चों, इवोल्यूशन बहुत ज़रूरी है, को इवॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। जैसे अपन एग्जाम्पल ले सकते हैं पैरासिटिज्म के अंदर आपका फीता कर्मी, फीता कर्मी बोले तो टेप वॉर्म। देखो टेप वॉर्म क्या होता है, आपकी बॉडी के अंदर रहता है, ठीक है, ठीक है। को इवोल्यूशन का एग्जाम्पल है, को इवोल्यूशन में अपन एग्जाम्पल ले रहे हैं टेप वॉर्म का। अब सोचो टेप वॉर्म क्या है, सिर्फ और सिर्फ एक ऐसा फीते के समान संरचना है, ठीक है, ना तो इसके पास बच्चों माउथ है, ठीक है, ना ही इसके पास एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, राइट, ना ही इसके पास कोई एक्स्ट्रा सेंसरी ऑर्गन है। क्यों भाई? देखो ये क्या रहता है, ये हमारी इंटेस्टाइन में रहता है, ठीक है, ये हमारी इंटेस्टाइन में रहता है। इंटेस्टाइन में क्या करता है, आप देखो ये अपने कहाँ पर होते हैं, बॉडी में होते हैं। अब देखो ये बॉडी में है तो सीधी सी बात है ना तो इनको खाना कहीं से लेने की जरूरत है। ये क्या करते हैं, जो हम फूड को डाइजेस्ट करते हैं उसी को ये खा लेते हैं, तो यानी कि इनको कोई डाइजेस्टिव सिस्टम की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, नो डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है, इसके पास कोई डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है, राइट। अब देखो यहाँ पर कोई सेंसरी ऑर्गन क्यों है, अब ये अंदर है बॉडी में, ठीक है, बॉडी के अंदर है, तो बॉडी के अंदर ये देखेगा क्या कि कौन सा ऑर्गन ढंग से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसलिए भेजा है कि इसको नहीं भेजा गया। ये क्या कर रहा है, ये पैरासाइट कर रहा है, ये पैरा, ये पैरासिटिज्म कर रहा है, ये पैरासाइट है, ये हमारी बॉडी से लाभ उठा रहा है, प्रॉफिट कर रहा है, हमें क्या कर रहा है, ये हार्म कर रहा है। Clear that? तो यहाँ पर क्या होगा, इसके पास कोई सेंसरी ऑर्गन नहीं है। इसके अलावा देखो ये हमारे इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है, तो यहाँ पर कोई भी रेस्पिरेशन नहीं हो रहा, तो ये कैसा होगा, एन एरोबिक होगा। Is that clear? लेकिन इंपॉर्टेंट चीज देखो भैया, सारी चीजें इसको मिल रही है जो ये चाहता है। इसके हर पार्ट में हर भाग क्या कर सकता है, रिप्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है, हर पार्ट हर फ्रेगमेंट रिप्रोड्यूस कर सकता है। तो यहाँ पर इसका जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा वो बहुत कमाल का होगा। Clear that? आ गई बात समझ में? कोई वॉल भी समझ में आ गया? एक बार रीडिंग कर लें अपनी एनसीईआरटी की, आ जाओ। Many parasites have evolved to the host specific, they can parasites only a single species, species of host. ठीक है, जैसे एस्कैरिस है, ठीक है, एस्कैरिस है, एस्कैरिस, एस्कैरिस क्या है, एक सिंगल होस्ट है ह्यूमन, ठीक है। In such a way that both host and the parasite tend to co-evolve. Both host यानी कि जैसे कि हमने बोला टेप फॉर्म में ह्यूमन और हमारी, अ, पिग, और यदि हम बात कर रहे हैं हमारा लीवर फ्लूक की बात करें तो हम बात कर रहे थे हमारी फिश और स्नेल, तो दोनों होस्ट पे भी वो डिपेंड होगा। Co evolve, that is if the host evolve special mechanism, यदि जो होस्ट है वो स्पेशल मैकेनिज्म की द्वारा इवॉल्व होगा फॉर रिजेक्टिंग और रेजिस्टेंट द पैरासाइट, रिजेक्ट करने के लिए पैरासाइट को the parasite has to evolve mechanism, तो उस पैरासाइट को भी अपने अंदर एक मैकेनिज्म इवॉल्व करना पड़ेगा ताकि उस पर्टिकुलर होस्ट पे जाकर के वो सर्वाइव कर सके। सो, क-, कहाँ गया अपना, the parasite has to evolve mechanism to contract and neutralize them in order to be successful with the same host species. Clear that? आ गई बात समझ में? Now In accordance with their lifestyles, parasites evolve special adaptations such as loss of unnecessary sense organ. जिस सेंस ऑर्गन की इसको ज़रूरत नहीं है वो उसका क्या करेगा, डेवलपमेंट ही नहीं करेगा, लूज कर देगा, जैसे कि ये हमारा tapeworm, right. Presence of adhesive organ, adhesive organ इसके यहाँ पर होंगे बच्चों, ये एडहेसिव ऑर्गन होगा ताकि वो क्या करेगा, हमारे इंटेस्टाइन पे चिपक जाए, एडेशन एडेशन करेगा तभी तो सकिंग करेगा। और इसके पास क्या होंगे, सकर्स भी होंगे, climbing on to the host. Loss of digestive system and high reproductive capacity. इसके पास क्या होगा, हर फ्रेगमेंट में हाई रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी होगी, लेकिन डाइजेस्टिव ऑर्गन का इसको रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑलरेडी डाइजेस्ट फूड को ही तो खा रहा है, इसलिए कोई भी इसके पास एक्सक्रीटरी ऑर्गन भी नहीं है। Clear that? The life cycle of parasites are often complex, involving one and two intermediate host or vector to facilitate parasitism of its primary host. Primary host बोले तो यानी कि जहां पर ये क्या कर सकता है, रिप्रोडक्शन कर सकता है, जहां पर जिसकी जिस होस्ट में ये रिप्रोड्यूस करेगा वो ही उसका प्राइमरी होस्ट कहलाएगा। Is that clear? The human liver fluke temp, uh, tramp, the human the human liver fluke क्या है ये, ट्रिमेटोड पैरासाइट है, depends on two intermediate host, a snail and fish to complete its life cycle. जैसा कि मैंने पहले बताया आपको, जो एग्जाम्पल दे रही हूँ, जो एग्जाम्पल बता रही हूँ, इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी से ही बताए हैं, right. The malarial parasite needs to a vector mosquito, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, प्राइमरी होस्ट है इसका mosquito, to spread to other host, यानी कि ह्यूमंस के अंदर। Majority of the parasites harm the host. They may reduce the survival, growth and reproduction of the host and reduce its population density. Parasite हमेशा अपने होस्ट पे नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, डेथ कर सकता है, उसके रिप्रोडक्शन को रोक सकता है, उसकी पॉपुलेशन डेंसिटी को कम कर सकता है। Clear that? They might render the host more vulnerable to predation by making it physical, physically weak, उसको फिजिकली वीक भी कर सकता है, राइट। चले नाउ एक्टोपैरासाइट्स क्या है? एक्टोपैरासाइट्स है जो कि सरफेस पे रहे, उसकी बॉडी पे रहे, किसके, होस्ट की बॉडी पे। Parasites that feed on the external surface of the host organism are called ectoparasites. The most familiar example of this group are the lice on human and ticks on the dogs. Many marine fish are investigated for ectoparasitic copepods. Copepods भी एग्जाम्पल है, मैंने एक्टोपैरासाइट्स पे डाला था। देखो हमने एक एग्जाम्पल लिया है, यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक ऑर्गेनिज्म है जो इस फिश के ऊपर क्या कर रहा है, एक्टोपैरासिटिज्म शो कर रहा है। Clear that? Now Cuscuta, Cuscuta क्या है, देखो बच्चों यहाँ पर दिख रहा है आपको, ये क्या है, कस्कुटा है।
ये क्या कर रहा है बच्चों, जो ग्रीन प्लांट होता है उसके ऊपर चिपक जाता है और चिपक के क्या करता है, वहीं से अपना न्यूट्रिशन लेता है। क्यों? क्योंकि इसके पास कोई क्लोरोफिल नहीं होता। अब ये बनाएगा तो है नहीं, ये क्या करता है, प्लांट पे जा के चिपक जाएगा, अपने हुक्स बना लेगा। ऐसे ये हुक्स दिख रही है आपको, इस तरीके से ये प्रेजेंट होता है और ये हुक बना लेता है चिपकने के लिए, एडहेशन के लिए, ठीक है। और यहाँ से न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता रहता है। So Cuscuta, a parasite plant that is commonly found in growing on hedge plant, has lost its chlorophyll and leaves in the course of evolution. Clear that? It derives it, its nutrition from the host plant which is parasites. The female mosquito is not important. The female mosquito is not considerable a parasite. Parasite की तरह क्यों नहीं कंसिडर कर रहे हैं? क्योंकि अब देखो एक्टोपैरासाइट, आप कहोगे कि मैम फीमेल मॉस्किटो आई, उसने हमारा खून चूसा, लेकिन वो उड़ गया ना, वो आपकी बॉडी पे तो डिपेंड नहीं है ना, वो आपकी बॉडी पे तो नहीं रह रही ना, ठीक है। वो आई, खून चूसा और चली गई, ठीक है। तो ऐसे में अपन उसको क्या नहीं करेंगे, एज अ पैरासाइट कंसीडर नहीं करेंगे, राइट। एंडोपैरासाइट जो लीव्स, जो बॉडी के अंदर रहे, होस्ट की बॉडी के अंदर रहे। In contrast endoparasites are those that live inside the host body at different site, liver, kidney, lungs, red blood cells etcetera. The life cycle of endoparasites are more complex because of their extreme specialization. जैसा कि आपने बोला टैपवर्म, टैपवर्म ने हमारे अंदर रहना चाहता है तो उसने अपने आप में क्या क्या चेंजेस किए, देखो माउथ नहीं रहा, डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं रहा, राइट, उसका कोई सेंसरी ऑर्गन नहीं है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन और सीख गया, तो बहुत सारा अपने आप में चेंज किया ना। तो जो एंडोपैरासाइट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्पेशल अपने आप में चेंजेस करते हैं। Their morphological and anatom-, uh, anatomical features are greatly simplified while emphasizing their reproductive potential. लेकिन उनका जो रिप्रोडक्शन होता है वो बहुत ज़्यादा कैपेबल होता है अपनी ग्रोथ को इंक्रीज करने में, अपने नंबर्स को इंक्रीज करने में। Now brood parasitism. Brood parasitism क्या है? ये हमारी कौवे के अंडे के साथ कुकू के अंडे भी इसमें पड़ा हुआ है। कुकू का अंडा क्या होगा? छोटा होगा। Brood parasitism is a bird is a fascinating example of parasitism in which parasite bird lay its egg, अपने egg रख देती in the nest of its host and lets the host incubate them. और क्या बोलेगी कि भाई जब तक ये हैचिंग ना करें तब तक ये हमेशा वहां पर क्या करेंगे, इंक्यूबेट होते रहेंगे। Clear that? During the course of evolution the eggs of the parasite, देखो मैंने इवोल्यूशन के बारे में बताई थी क्योंकि कोयल और कौवे का कलर काला होता है इसलिए, right. Bird have evolved to the resemble the host egg in size and color to reduce the chances of the host bird detecting the foreign egg and ejecting from them the nest. और क्या होगा, जैसे अब साइज हम कह रहे हैं कि कभी कलर का डिफरेंस होगा, कभी साइज का, जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। ऐसा नहीं है कि कोयल, कोयल और, ओ, सॉरी, जो हमारा क्रो है और जो हमारी कुक्कू, उसी का एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल है जहाँ पर एग का साइज मैटर करता है, उसका कलर मैटर करता है, तो जो पैरासाइट्स है बच्चों वो होस्ट के साथ में इवॉल्व होता है ताकि वो इजीली अपने लाइफ को सर्वाइव कर सके। Is that clear? आ गई बात समझ में? Now we have <clears throat> try to follow the movement of the cuckoo and the crow in our neighborhood park during the breeding season, spring to summer, and watch brood parasitism is in action. आप देख सकते हो समर सीजन में किस तरीके से ब्रूड पैरासिटिज्म होता है। So now we have mutualism. अब क्या होगा, म्यूचुअल रिलेशनशिप होगा, ठीक है, यानी कि तेरे को भी फायदा मेरे को भी फायदा, लिव इन रिलेशन, तेरे को भी फायदा मेरे को भी फायदा। Clear that? So this interaction confer benefits both the interacting, plus plus, right, दोनों को फायदा। Lichens represent the intimate mutualistic relationship between the fungus and photosynthesizing alga और cyanobacteria. ये क्या करते हैं, लाइकेन क्या है, म्यूचुअलिज्म करता है। अब देखो यहाँ पर जो आ, हमारा म्यूचुअलिज्म है वो भी दो प्रकार का होता है, पहले वो समझेंगे। आ जाओ, म्यूचुअलिज्म राइट दो तरह का है, एक है ऑब्लिगेटरी, ऑब्लिगेटरी, ठीक है, <clears throat> फिर आ जाएगा हमारा फैकल्टेटिव, फैकल्टेटिव, ठीक है। अब देखो तो ऑब्लिगेटरी कैसे होगा कि भाई तेरे बिना हम नहीं रह सकते, ठीक है, तेरे बिना हम बिल्कुल भी नहीं जी सकते हैं। तो इसमें जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो है लाइकेंस का, ठीक है, लाइकेंस का और हमारे पास पाइनस का, ठीक है। कैसे मैम? लाइकेंस में आपको पता है किसका एसोसिएशन है बच्चों, एल्गी का प्लस फंजाई का, ठीक है। अब देखो एल्गी क्या होती है, ग्रीन इन कलर होती है, तो वो क्या करेगी, फोटोसिंथेसिस करेगी, फूड बनाएगी। फंगस क्या करेगा, चूंकि ये क्या करती है, सॉइल में रहती है, तो ये क्या करेगा, इसको सॉइल से न्यूट्रिशन लाएगा। कैसे? क्योंकि इसके पास क्या होता है बच्चों, फंगस के पास क्या होती है, हाइफी होती है। हाइफी क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा न्यूट्रिशन और किसको दे देगा, एल्गी को देगा, यानी कि दोनों को फायदा, इसको हैबिटाट भी मिलेगा, ठीक है, और इसको खाना भी मिलेगा, और एल्गी को क्या मिलेगा, अपना न्यूट्रिशन मिलेगा। Is that clear? आ गई दोनों बात समझ में। अब पाइनस वाले में देखोगे, पाइनस में हम एग्जाम्पल देखते हैं माइकोराइजा और हायर प्लांट, ठीक है। पाइनस में mycorrhiza plus higher plant, higher plant क्या है, हायर प्लांट क्या है हमारा पाइनस, ठीक है, माइकोराइजा और हायर प्लांट। अब क्या हुआ कि जैसे कि जो पाइनस है बच्चों वो बिना माइकोराइजा के ग्रो नहीं करते, ठीक है, बिना माइकोराइजा के ग्रो नहीं करते, यानी कि बिना माइकोराइजा के पाइनस जो है वो ग्रो ही नहीं कर सकते, मर जाएंगे उसके बिना। तो that means ये कैसे हो गए, एसेंशियल हो गए, बहुत ज्यादा जरूरी हो गए, ऑब्लिगेटरी। फैकल्टेटिव में, फैकल्टेटिव में क्या होगा, तू है तो ठीक है, नहीं तो बहुत सारे हैं, ठीक है, तू है तो ठीक है, नहीं तो I have many options. तो फैकल्टेटिव में क्या हो जाएगा, जैसे कि पॉलिनेशन, ठीक है, पॉलिनेशन क्यों मैम? ठीक है, मान लीजिए कि ये एक फ्लावर है, ये लो, ठीक है, इस पे एक बर्ड आई, ठीक है, ये लो बर्ड आई नेक्टर के लिए, लेकिन जरूरी नहीं है ना कि इसी फ्लावर पे ये बर्ड वापस भी आए, ठीक है, ये दूसरे फ्लावर पे भी तो जा सकती है जिसमें नेक्टर अच्छा हो, जिसका कलर बहुत ब्राइट हो, राइट। यानी कि इसके पास बहुत सारे चॉइसेस है, इसके पास सारे ऑप्शन है, इसके पास ऑप्शन नहीं है, ठीक है। लाइकन्स असोस कैसे रहेंगे, एकदम टोटली एक दूसरे पे, हम कह सकते हैं कि सिम्बायोटिक एसोसिएशन नहीं बोलूंगी, यहाँ पर ये बहुत ज्यादा ऑब्लिगेटरी एसोसिएशन में रहते हैं। और ये कैसे रहते हैं, फैकल्टेटिव एसोसिएशन में रहते हैं कि तू है तो ठीक है, तू नहीं है तो और भी अच्छा है, I have many choices. Clear that? आ गई बात समझ में, म्यूचुअलिज्म में ऑब्लिगेटरी और फैकल्टेटिव क्या होता है, आ जाओ। So lichens represent an intimate mutualistic relationship between the fungus and photosynthesizing algae or cyanobacteria. आ गई बात समझ में, like this. Now similarly the mycorrhiza are association between fungi and the roots of higher plant, example Pinus, ठीक है। The fungi help the plant, क्या कर रहा है, एब्जॉर्प्शन कर रहा है असेंशियल न्यूट्रिएंट का फ्रॉम the soil, जबकि जो प्लांट है वो क्या कर रहा है, प्रोवाइड करा रहा है उसको एनर्जी यील्डिंग कार्बोहाइड्रेट। जो भी ग्लूकोज का फॉर्मेशन कर रहा है प्लांट वो किसको मिल रहा है, फंगस को मिल रहा है। क्लियर that? ये एसोसिएशन हो गया। The most spectacular and evolutionary fascinating example of mutualism are found in the plant-animal relationship. Plant और animal के relationship में होता है। Plant needs the help of animals for pollinating their flowers and dispersing their seeds. क्या होता है देखो, जो animals होते हैं वो क्या करते हैं, आते हैं, ठीक है, plant के ऊपर अपना खाना खाते हैं और चले जाते हैं। Clear that? सो ये कैसा हो गया, फैकल्टेटिव हमारा म्यूचुअलिज्म हो गया है। फैकल्टेटिव, तू फ्लावर है तो ठीक है दूसरे फ्लावर के पास चली जाऊंगी, तू प्लांट अवेलेबल है तो ठीक है, नहीं तो मैं दूसरे प्लांट के पास चली जाऊंगी। Animals obviously have to be paid fees for the service that the plant expect from them. यानी कि वो क्या करते हैं, पॉलिनेशन का वर्क करते हैं। प्लांट ऑफर रिवार्ड्स और fees in the form of pollen and nectar for the pollinators and juicy and nutritious fruits for the seed disperser. यानी कि जो हमारे एनिमल्स हैं, जो हमारे बर्ड्स हैं, वो क्या कर रहे हैं, पॉलिनेशन का काम कर रहे हैं। और फ्लावर उनके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, ताकि वो नेक्टर वहां से ले ले। Clear that? But कहीं पर क्या होता है कि दो तरह की कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर क्या होता है, कभी-कभी जैसे यार हम लोग सेल्फिश है वैसे वैसे कभी कभी प्लांट भी सेल्फिश हो जाता है, ठीक है। कैसे सेल्फिश हो जाता है सुनो। But the mutually beneficial system should also be safeguarded against cheaters. For example, animals that try to steal nectar without aiding in pollination. अब क्या होता है, कोई पॉलिनेशन नहीं कर रहा है लेकिन फिर भी उसका नेक्टर खा लेते हैं, तो ये तो चीटिंग हो गई ना। तो plant animal interaction often involve co-evolution of the mutualism, that is the evolution of the flower and its pollinator species are tightly linked with one another. अब सुनो कहानी में ट्विस्ट, ठीक है। कहानी में ट्विस्ट क्या है, यहां पर आपके पास है फिग, अरे ठीक है, ये है आपके पास फिग, ठीक है। ये फिग में ये आता है वास्प, ठीक है, मेरे को इतना अच्छा बनाना नहीं आता, ठीक है, लेकिन बन गया, ठीक है। ये आ गया वास्प, ये आएगा उड़ते उड़ते आएगा और इसके ऊपर बैठ जाएगा। अब यहाँ पर कितना अच्छा म्यूचुअलिज्म है देखना, ठीक है, दोनों में को इवोल्यूशन, ये किसका एग्जाम्पल है, को इवोल्यूशन इन म्यूचुअलिज्म, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, फिग, फिग आएगा, ओ फिग, फिग के ऊपर ये वास्प आएगा, यहाँ पर बैठ जाएगा। ये क्या करेगा, इसके पास, ठीक है, इसके पास क्या होता है कि जो अपनी एग है इस तरीके से पोजीशन बनाती है कि ये जो अपने एग है वो इसके ओवरी में, ठीक है, ठीक है, ये जो फिग है फिग की ओवरी में ले डाउन कर देती है। ये लो वास्प के एग आ गए, आ गए। फिर जो ओवरी है फर्दर किस में चेंज होती है, फ्रूट के अंदर, ठीक है, फ्रूट के अंदर होती है। तो अब फ्रूट के अंदर बेसिकली क्या बनता है, फ्रूट के अंदर बेसिकली बनता है सीड्स, ये बनते हैं सीड्स, ठीक है। अब क्या होगा, क्योंकि वास्प ने अपने अंडे इसमें दे दिए थे तो अंडे क्या हो गए, धीरे धीरे मैच्योर हो गए। मैच्योर होने की वजह से अब ये बेबी वास्प बन गए। अब ये क्या करेंगे, अब इस जो ओवरी है ओवरी में से इसको बाहर उड़ने के लिए एनर्जी चाहिए, ठीक है, ओवरी में से इस वास्प के जो छोटे छोटे बेबीज हैं उनको उड़ने के लिए एनर्जी चाहिए। अब वो एनर्जी कैसे लेंगे, तो जो फिग है वो क्या करता है, अपने सीड्स इनको खाने के लिए देता है ताकि ये आराम से एनर्जी लेकर के उड़ सके। लेकिन पूरे के पूरे सीड्स वो नहीं खा सकते, नहीं तो आगे वो जर्मिनेट नहीं होंगे, आगे उसकी प्रोजेनी क्या हो जाएगी, इंड्रेंस हो जाएगी ना, रुक जाएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, ये बेबी वास्प थोड़े थोड़े सीड खाएंगे और बाहर उड़ जाएंगे। इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ, अब सुनो, यहाँ पर फिग ने इसको अपने सीड दिए, लेकिन साथ ही साथ में अपने पोलन्स भी इसके बॉडी पे चिपका देते हैं, ठीक है, पोलन्स भी इसकी बॉडी पे चिपका देते हैं। अब ये जहां पर जाएंगे दोबारा वहां पर ये क्या कर देंगे, पॉलिनेशन की क्रिया कर देंगे। तो इस तरीके से वास्प ने अपने आप को इवॉल्व किया, को इवॉल्व किया, और वैसे ही फिग ने भी अपने आप को को इवॉल्व किया एक दूसरे के बीच में अच्छा सा रिलेशनशिप बनाए रखने के लिए। तो यहाँ पर कोई इवोल्यूशन देखा आपने म्यूचुअलिज्म में, किसके बीच में, फिग के बीच में और वास्प के बीच में। क्लियर that? आ जाओ।
In many species of fig trees, there is a tight one-to-one relationship with the pollinator species of, uh, species of wasp. It means that a given fig species can be pollinated only by its partner wasp species and no other species. और यहाँ पर important बात है, वास्प के अलावा और कोई भी यहाँ पर आकर के फिग के साथ में पॉलिनेशन नहीं कर सकता है, कोई भी नहीं, क्योंकि इन दोनों ने अपने आप को इस तरीके से को इवॉल्व किया है कि फिग जो है वास्प पे डिपेंड है, वास्प जो है फिग पे डिपेंडेंट है। क्लियर that? आ गई बात समझ में? The female wasp use the fruit not only as an oviposition. Oviposition यानी कि इस तरह से वो अपनी पोजीशन बनाती कि वो एग ले डाउन, जो एग होते हैं वो ले डाउन हो जाते हैं किसके अंदर, फिग की ओवरी में। Site but uses the developing seeds within the fruit for the nourishing the larva. और जो लार्वा है उसकी नरिशिंग के लिए क्या देते हैं, सीड्स खा जाती हैं और बाहर निकल जाती हैं। The wasp pollinates the fig inflorescence while searching for suitable egg laying site. Clear that? तो पॉलिनेशन कब होगा, जब फिग मतलब जो वास्प है वो दूसरे फिग को तलाशेगी तो वहां पर पॉलिनेशन कर देगी। Is that clear? आगे बात समझ में। Now in return for the favor of pollination, the fig offers the wasp some its developing seeds as a food for the developing wasp larva. Wasp larva को डेवलप करने के लिए वो अपने सीड खाने को उसको देती है। Now we have other option, orchid. अब ऑर्चिड प्लांट है, देखो यहाँ पर देखो, ये है ऑर्चिड प्लांट। ऑर्चिड प्लांट की ये है लीफ। लीफ ने इस तरह से अपने आप को को इवॉल्व किया है कि ये क्या लग रही है, एक फीमेल बी लग रही है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये फीमेल बी की तरह लग रही है। फीमेल बी अट्रैक्ट हो, सॉरी जो मेल बी है वो अट्रैक्ट होगा, अट्रैक्ट होगा इस लीफ को देख करके वो सोचेगा अरे वाह भूम, अच्छा यहाँ तो फीमेल भी है, चलो चलो, वो लव मेकिंग के लिए यहाँ आएगा, लव मेकिंग के लिए आएगा और इस लीफ पर बैठ जाएगा। बैठ गया, बैठ गया। ये यहाँ पर क्या करेगा, कॉपुलेशन करने की कोशिश कर रहा है। इसका पोजीशन ही ऐसा है कि कॉपुलेशन कर रहा है, लेकिन जब ये कॉपुलेशन की क्रिया करेगा तो उसको लगेगा अरे कुछ हो ही नहीं रहा, तो इसको हम कहते हैं स्यूडो कॉपुलेशन, ठीक है, स्यूडो हो गया ना कॉपुलेशन, ठीक है, स्यूडो कॉपुलेशन हो रहा है क्योंकि असल में तो ये लीफ है ना, ये फीमेल भी थोड़ा ना है। अब क्या करेगा, इसके हिसाब से क्या हुआ, जो ऑर्चिड है उसने अपने पोलन्स यहाँ पे स्टिक कर दिए, किसकी बॉडी पे, मेल की बॉडी पे, ठीक है। अब क्या होगा, अब ये दूसरे प्लांट पे जाएगा, दूसरे प्लांट पे जाएगा जहां पर एक और सेम टू सेम मॉडिफिकेशन है लीफ का, ठीक है। अब ये जाएगा, अरे वाह यहाँ पर तो कुछ नहीं हुआ, अब मैं जाता हूँ दूसरे ऑर्चिड पे, दूसरे ऑर्चिड की लीफ को भी ये क्या समझेगा, फीमेल भी है, वहां जाकर के स्टिक होगा लव मेकिंग के लिए। क्या कर लेगा, जो पॉलिनेटर, जो पोलन्स इसके ऊपर था वहां पर ये छोड़ देगा, तो पॉलिनेटर की तरह काम कर रहा है। आ गई बात समझ में, क्लियर दैट? आ जाओ पढ़ लें एक बार। Orchid show bewildering diversity of a floral patterns, many of which have evolved to the attract the right pollinator insect. एकदम करेक्ट पॉलिनेटर को चूज करने के लिए उसने अपने लीफ में मॉडिफिकेशन कर लिया। Bees and bumblebees and ensure guaranteed pollination by it, और इंश्योर कर लिया कि पक्के से पक्का मेरा पॉलिनेशन होगा। क्यों? क्योंकि इसने इसको अट्रैक्ट कर लिया अपने किस लीव के मॉडिफिकेशन में as a female bee. Not all orchid offer rewards the, ये जो नाम है ऑर्चिड का, ठीक है, यहाँ तक। Mediterranean orchid Ophrys employ sexual deceit. Sexual deceit यानी कि सेक्स में धोखा दे दिया उसको। कैसे दे दिया सेक्स में धोखा? क्योंकि वो सोच रहा है कि यहाँ पर फीमेल भी है, फीमेल भी तो थी नहीं, तो बेचारा कैसे हो गया, धोखा खा गया, right. To get pollination done by as a species to be one petal to its flower bears uncanny resemblance to the female of the bee in size, colour and marking. इस तरीके से बच्चों अपन ने क्या देखा, अपन ने देखा कि हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया Organisms And Populations का। बहुत सारी चीज़ें हमने इसमें पढ़ी, हमने पिरामिड्स पढ़े, हमने पॉपुलेशन पढ़ी, हमने ग्रोथ पढ़ी, हमने यहाँ पर बहुत सारे रिलेशनशिप देखे। उसके बाद हम करेंगे अब क्वेश्चन आंसर। आई होप कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। फिर मिलेंगे हम क्वेश्चन आंसर के साथ, जब तक धन्यवाद।